दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा बोया का जो यूएसबी माइक आता है, BOYA BY LM14, वो किस तरह का होता है, ये आपको खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए। क्योंकि दोस्तों मैंने इसे ऑर्डर कर दिया था, तो ये दोस्तों हमारे घर पे आ गया है, मैंने इसे खरीद लिया है। इसकी अनबॉक्सिंग दोस्तों मैं ज़्यादा कुछ करके दिखाऊंगा नहीं कि इसके डब्बे के ऊपर ऐसा होता है, इसकी पाउच ये आता है, इसके साथ ये चीज़ें आती है, इसका ये यूजर मैनुअल है, ये सारी चीज़ें दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में नहीं बताऊंगा, क्योंकि दोस्तों वो सारी चीज़ें आप बाकी लोगों के वीडियो में देख सकते हैं। मैं दोस्तों आपको इस वीडियो में इस माइक का जो टेक्निकल चीज़ें हैं वो बातें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं कि अगर हम BOYA BY LM40 USB mic खरीदते हैं तो इसकी audio quality किस तरह का होगा, साथ ही दोस्तों अगर आप ये जानना चाहते हैं कि इसकी सेटिंग हम अपने laptop या पीसी में किस तरह से कर सकते हैं ताकि हम इस माइक की अच्छी इनपुट ले सके, जिससे हम इससे अच्छी क्वालिटी में ऑडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें दोस्तों अगर आपको जानना है तो दोस्तों इस वीडियो पे लास्ट तक बने रहिए, देखते रहिए और सीखते रहिए। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं।
तो दोस्तों अभी जो आप ये रिकॉर्डिंग सुन रहे हैं इसमें हमने कोई भी माइक नहीं लगाया है। मेरे laptop में जो इनबिल्ट माइक है उसी से दोस्तों ये ऑडियो रिकॉर्ड हो रहा है। लेकिन दोस्तों कल ही मैंने एक माइक परचेज किया है, BOYA BY LM14। तो दोस्तों अब मैं इस माइक को अपने laptop से कनेक्ट करूंगा और आपको सुनाऊंगा कि इस माइक की जो ऑडियो है वो किस तरह की रिकॉर्ड होती है। ठीक है, तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं ऑडियो पैनल ओपन कर लेता हूं, यानी कि हमारा जो ऑडियो control panel होता है उसे सबसे पहले दोस्तों हम लोग ओपन करेंगे। इसके लिए दोस्तों हमें क्या करना है, यहाँ पे ये जो आइकन आपको दिख रहा है आपको इसके ऊपर क्लिक कर लेना है। जैसे ही दोस्तों आप इस ऑडियो आइकन पे राइट क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का सेटिंग आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको ओपन करना है ओपन साउंड सेटिंग, आपको ओपन साउंड सेटिंग के ऊपर क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको कुछ इस तरह का दिखेगा। अभी दोस्तों आप देख सकते हैं कि मेरे laptop में जो इनबिल्ट माइक है वो इस ऑडियो को कैप्चर कर रहा है। ठीक है, और साथ ही दोस्तों यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ये दो ऑप्शन दिखेंगे। एक तो दोस्तों आपके laptop में जो इनबिल्ट microphone है वो यहाँ पे शो हो रहा है, दूसरा दोस्तों आपका जो स्पीकर है वो यहाँ पे शो हो रहा है। लेकिन दोस्तों अब मैं क्या करूँगा, माइक को कनेक्ट करूँगा। ये दोस्तों बोया का यूएसबी माइक है। तो दोस्तों अभी हमने जो है माइक कनेक्ट कर लिया है। अब यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पे दोस्तों आपको ये माइक देखने को मिल जाएगा, microphone बोया यानी कि BY LM14। तो अब मैं इसे सेलेक्ट करूँगा। इतना करने के बाद दोस्तों आप एक चीज़ और कर सकते हैं, वो ये है कि आपको क्या करना है, इस आइकन पे दोबारा से राइट क्लिक करना है। ये जो आइकन आपको दिख रहा है आपको इसके ऊपर राइट क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा साउंड का, आपको साउंड के ऊपर क्लिक कर लेना है।
जैसे ही दोस्तों आप साउंड के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ इस तरह का पैनल देखने को मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको रिकॉर्डिंग वाले टैब के ऊपर क्लिक करना है तो यहाँ पे दोस्तों आपको ये माइक दिख जाएगा, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं बोया एल एम फोर्टीन यहाँ पे आपको शो हो रहा है और यहाँ पे दोस्तों आपको दिख रहा है कि ये जो है ऑडियो को पिक कर रहा है। अब देखिए दोस्तों मैं यहाँ से माइक निकालता हूँ तो ये यहाँ से हट जाएगा। देखिए यहाँ से मैंने उसे निकाल दिया तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरा माइक जो है डिस्कनेक्ट हो गया है, तो यहाँ पे ये चीज़ें शो नहीं हो रहा है, यानी कि बोया वाला जो मेरा यूएसबी माइक है वो यहाँ पे शो नहीं हो रहा है। लेकिन जैसे ही दोस्तों मैं इसे यहाँ पे कनेक्ट करूँगा, ठीक है, अपने laptop में जैसे ही मैं कनेक्ट करूँगा तो ये वाला यहाँ पे शो होने लग जाएगा। उसके बाद दोस्तों मैं क्या करूँगा, इस पर क्लिक करूँगा और इसे दोस्तों मैं
डिफ़ॉल्ट माइक सेलेक्ट कर लूँगा और ओके कर दूंगा। अब जैसे ही मैं इसे डिफ़ॉल्ट सेट करूंगा, यानी कि इसके ऊपर क्लिक करके जैसे मैं डिफ़ॉल्ट के ऊपर क्लिक कर दूंगा तो इस पे ये ग्रीन चेक टिक लग जाएगा, ठीक है। उसके बाद मैं ओके कर दूंगा। अब दोस्तों हमें क्या करना है, ओबीएस में आना है, क्योंकि दोस्तों अक्सर हम लोग जो वीडियो रिकॉर्ड करते हैं वो ओबीएस से रिकॉर्ड करते हैं। तो दोस्तों अब हम लोग क्या करेंगे, ओबीएस में आएंगे। उसके बाद दोस्तों हम लोग ऑडियो मिक्सर में आएंगे और देन दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे और देन दोस्तों हम लोग प्रॉपर्टीज के ऊपर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों माइक जो है, यानी कि आपका जो microphone है वो डिवाइस सेलेक्ट करने का ऑप्शन यहाँ पे आ जाएगा। अगर आपने वहाँ पे control panel में इस माइक को डिफॉल्ट सेट कर रखा है तो यहाँ आप डिफॉल्ट सेट करेंगे तो आपके माइक से रिकॉर्ड होना स्टार्ट हो जाएगा। या तो दोस्तों आप यहाँ से जो है अपना microphone, यहाँ पे आपको microphone का नाम दिखने लग जाएगा। तो दोस्तों आप तो आप यहाँ से जो है अपना microphone सेलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ से ओके कर देंगे। तो इस तरह से दोस्तों आपका जो BOYA BY LM14 है ये आपकी ऑडियो को रिकॉर्ड करने लग जाएगा और इस तरह से दोस्तों आप अपने वीडियो को या अपने ट्यूटोरियल को रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो दोस्तों अभी जो आप audio quality सुन रहे हैं ये दोस्तों BOYA BY LM14 की रिकॉर्डिंग सुन रहे हैं और इसकी क्वालिटी किस तरह का है ये दोस्तों आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। और इसमें दोस्तों हमने कोई भी एडिटिंग वगैरह नहीं किया है, तो दोस्तों आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि ये जो हमारा माइक है वो किस तरह का परफॉर्म करता है और ये आपको खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए। एक चीज़ और दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि अगर आपको माइक का आइकन चेंज करना है, जैसे कि यहाँ पे मैं इस आइकन पे राइट क्लिक करता हूं, उसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पे साउंड में आता हूं तो ये वाला पैनल दोस्तों हमारे सामने ओपन होता है। मान लीजिए दोस्तों कि आपका ये वाला आइकन यहाँ पे शो नहीं हो रहा है तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे सर्च करेंगे साउंड। तो यहाँ पे दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा साउंड मिक्सर ऑप्शन, या तो दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा साउंड सेटिंग, ठीक है, यहाँ पे आपको मिल जाएगा साउंड सेटिंग। तो दोस्तों आप यहाँ से साउंड लिख करके सर्च करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा साउंड सेटिंग। तो दोस्तों आप यहाँ से साउंड सेटिंग वाले पैनल में जा सकते हैं। वापस से दोस्तों आपको साउंड control panel के ऊपर क्लिक करना है। फिर दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको दोबारा से रिकॉर्डिंग के ऊपर क्लिक कर लेना है और देन दोस्तों आपको क्या करना है, इसके ऊपर राइट क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ से प्रॉपर्टीज में जाएंगे। प्रॉपर्टीज में जाने के बाद दोस्तों आप इसका नाम चेंज कर सकते हैं, ठीक है, इसका नाम आप बोया रख सकते हैं, इसका नाम आप यहाँ पे बोया रख देंगे। अगर दोस्तों आप इसका आइकन चेंज करना चाहते हैं तो आप दोस्तों चेंज आइकन पे क्लिक करके यहाँ से इसका आइकन चेंज कर सकते हैं। कुछ इस तरह से भी आप इसका आइकन चेंज कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से लेवल में जाना है और यहाँ से दोस्तों आप इसकी लेवल को बढ़ा सकते हैं। मान लीजिए कि आपकी audio quality बहुत ही कम रिकॉर्ड हो रहा है, बहुत स्लो रिकॉर्ड हो रहा है। अगर दोस्तों आपको लगता है कि मेरा जो माइक है ये बहुत ही लो साउंड क्वालिटी रिकॉर्ड करता है तो दोस्तों आप यहाँ से लेवल में आ करके आप इस लेवल को बढ़ा सकते हैं और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ से अप्लाई कर देंगे और ओके कर देंगे। अब दोस्तों हमारा माइक सेटिंग हो चुका है। उसके बाद दोस्तों आप क्या करेंगे, ओबीएस को ओपन करेंगे। ओबीएस को ओपन करने के बाद दोस्तों आप क्या करेंगे, यहाँ पे ये जो माइक वाला ऑप्शन है, ठीक है, यहाँ पे आपको माइक ऑप्शन जो दिख रहा है, आपको क्या करना है, यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करना है और देन दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से प्रॉपर्टीज में जाना है और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ क्लिक करेंगे और यहाँ से दोस्तों आप अपना माइक सेलेक्ट करेंगे और ओके कर देंगे। तो इस तरह से दोस्तों आपकी ऑडियो जो है ओबीएस रिकॉर्ड करने लग जाएगा। तो बस इतना ही दोस्तों आपको सेटिंग करना है और इतना करते ही दोस्तों आपकी जो माइक की क्वालिटी होगी, जिस तरह का उसका कैपेसिटी होगा कि वो इस तरह का ऑडियो रिकॉर्ड कर सकता है, तो इस तरह से दोस्तों वो आपकी ऑडियो को रिकॉर्ड करने लग जाएगा।
तो दोस्तों अभी आप जो मेरा ऑडियो सुन रहे हैं, ये रिकॉर्डिंग कौन से माइक से रिकॉर्ड हुआ है इसका प्रूफ दोस्तों मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा, प्रॉपर्टीज में जाऊंगा तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि अभी जो ऑडियो हमारा रिकॉर्ड हो रहा है वो दोस्तों हमारा लॉजिटेक का वेबकैम सी तीन सौ दस से रिकॉर्ड हो रहा है। यानी कि दोस्तों पिछला मेरा जितना भी वीडियो आपने देखा है, जितना भी मेरा ऑडियो आपने सुना है, सभी ऑडियो दोस्तों मेरा जो है करीब करीब इसी माइक से रिकॉर्ड हुआ है। और ये दोस्तों एक माइक नहीं है, ये बल्कि वेब कैम है और वेब कैम के अंदर ही दोस्तों हमारा जो है microphone भी इनबिल्ट है और इसी वेब कैम को यूज करते हुए दोस्तों मैंने सभी ट्यूटोरियल रिकॉर्ड किए हैं। अच्छा, अगर दोस्तों मैं बात करूं कि क्या इसमें कोई फिल्टर लगा हुआ है, तो दोस्तों यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा, फिल्टर में जाऊंगा तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि इसमें कोई भी फिल्टर नहीं लगा हुआ है। तो दोस्तों मैंने रिकॉर्ड कर दिया है, दोनों का सैंपल आपको सुना दिया है। आप दोस्तों खुद से डिसाइड कर सकते हैं कि कौन सी audio quality आपको बेहतर मज़ेदार लगा है। हमारा जो दोस्तों पहला माइक है लॉजिटेक सी तीन सौ दस वेबकैम, उसका दोस्तों जो प्राइस है, उसका जो कीमत है वो है दोस्तों इकतीस सौ कुछ रुपया। और ये जो दोस्तों बोया का एल एम फोर्टी जो माइक आप देख रहे हैं, बोया का यूएसबी माइक है, इसका दोस्तों जो प्राइस पड़ा है वो है तेईस सौ पाँच रुपया, ठीक है। और इस कीमत के हिसाब से दोस्तों audio quality में भी थोड़ा बहुत फर्क आपको नज़र आया होगा। तो I hope दोस्तों कि इस वीडियो में मैंने आपको जो भी सैंपल दिखाया है बिल्कुल रफ सैंपल दिखाया है, इसमें मैंने कोई भी ऑडियो एडिटिंग वगैरह नहीं किया है। अब दोस्तों आप डिसाइड कर सकते हैं कि आपको बोया का माइक लेना है या लॉजिटेक का माइक लेना है। तो दोस्तों मैं दोनों का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो दोस्तों आप इन दोनों में से कोई भी एक माइक परचेज कर सकते हैं जो आपके budget का हो और जिसका audio quality आपको बेहतर लगा हो।
I hope दोस्तों कि इस वीडियो में मैंने आपको जो भी चीज़ें बताया है, सिखाया है, समझाया है, आपको पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक कर इस छोटे भाई का मनोबल बढ़ाएं। दोस्तों अगर edtech mitra चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं। तो बस दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। तो दोस्तों मिलता हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट ट्यूटोरियल में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।